कौन बनेगा मुख्यमंत्री, ये बहुत बड़ा सवाल बन चुका है राजस्थान की राजनीति में और हर कोई अब इसका जवाब जानना चाहता है। हर कोई अपने स्तर पर आंकलन भी कर लेता है और हर कोई अपने फेवरेट को मौका दिलवाना चाहता है कि वो ही बने मुख्यमंत्री। लेकिन बनेगा कौन? क्योंकि लंबी लिस्ट है, लंबी आप ना अगर नाम गिनने बैठेंगे तो आप 9-10 नामों तक जा सकते हैं। इतनी बड़ी लिस्ट बीजेपी के पास है और अब देखना ये दिलचस्प है और ये जो सवाल है वो वाकई में अपने आप भी खुद दिलचस्प बन गया है। हर कोई इंतजार कर रहा है कि इस सवाल का जवाब उन्हें कब मिलेगा और इस सवाल का जवाब के साथ-साथ राजस्थान की राजनीति में जो कुछ भी हुआ और होने वाला है, इन सब मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बीजेपी के सह मीडिया प्रभारी महराज चौधरी जी। सर, आपका बहुत-बहुत स्वागत है स्टूडियो में।
बिल्कुल, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद और बहुत-बहुत बधाई हो आपको कि न केवल राजस्थान बल्कि छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है और प्रचंड बहुमत से जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी माननीय देश के गृह मंत्री जी बोलते थे कि प्रचंड बहुमत से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है, उसी प्रकार प्रचंड बहुमत से तीनों राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है।
जी। जी, जी। हम्म, हम्म। जी बिल्कुल, अ, ये तो एक खुशी की लहर है ही बीजेपी के कार्यकर्ताओं में। मैं यहाँ पर ये जानना चाहूंगी, जो सबसे बड़ा सवाल है यहाँ पर, कौन बनेगा मुख्यमंत्री, तो इसके अंदर आप बीजेपी के मीडिया प्रभारी हैं, बहुत से ऐसे चेहरे हैं, आप देख सकते हैं वसुंधरा राजे जी भी हैं, तो उधर दिया कुमारी भी खड़ी हैं, फीमेल्स के साथ मेल्स की भी बहुत लंबी लाइन है। तो आपको क्या लगता है कि आला कमान इस बार किसको मौका दे सकता है? क्या एक महिला प्रतिनिधित्व निकलकर सामने आ सकता है, जैसे कि राजे जी के चांसेस बहुत ज्यादा बताए जा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मोदी और अमित शाह की जो जोड़ी है वो उन्हें इतना पसंद नहीं करती है, तो इस पर आपकी क्या राय है?
देखो, जिस प्रकार राजस्थान के अंदर प्रचंड बहुमत भारतीय भारतीय जनता पार्टी को मिला है और इस प्रचंड बहुमत में एक तरफ देखा जाए तो नरेंद्र मोदी जी की जो योजना थी, हर घर जल, जन धन योजना, राजस्थान को इतने एक्सप्रेस वे दिए, इतनी वंदे भारत ट्रेन मिली और मोदी जी के चेहरे पे पूरा चुनाव लड़ा।
हम्म। हम्म।
तो इस प्रकार जो भी तय होगा, जो नरेंद्र मोदी जी और हमारा जो पार्टी का जो पार्लियामेंट्री बोर्ड है वो तय करेगा और जल्द ही विद इन ट्वेंटी फोर आवर में राजस्थान के सीएम का ऐलान लगभग लगभग वहाँ वहाँ पे तय हो गया और लगभग लगभग आज शाम तक या कल शाम तक ऐलान हो जाएगा।
जी बिल्कुल, ये तो अनुमान लगाया जा रहा है कि नाम तो तय है, बस बाहर आना बाकी है। लेकिन मैं आपसे ये जानना चाह रही थी कि आपकी तरफ से किसके चांसेस ज्यादा हैं, क्योंकि आला कमान का तो जो डिसीजन रहेगा वो सर्वोपरि है और यहाँ पर मान्य भी है, क्योंकि बीजेपी एक अनुशासन के लिए जानी जाती है जो कांग्रेस में कहीं देखने को नहीं मिला।
जी, जी, जी।
अ, मैं आपसे यही जानना चाहूंगी कि अगर हम कांग्रेस की हार का आंकलन करें तो कौन से ऐसे मुद्दे रहे जो उन्हें आसमान से धरती पर ले आए?
जिस प्रकार कांग्रेस को पिछली बार जनता ने चुना था वो आ गया कि उन्होंने दिखाया क्या, दे क्या दिया।
हम्म।
और फिर उसके बाद में भी ये पूरी पूरे पाँच वर्ष यह सरकार होटलों में बैठ रही, वहीं से राज चल रहा है।
हम्म।
कभी कौन क्या हो रहा है, कभी सचिन पायलट, कांग्रेस से हमारी लड़ाई नहीं थी, कांग्रेस के अंदर कांग्रेस वालों की लड़ाई थी।
हम्म। जी।
अशोक गहलोत, सचिन पायलट दोनों दोनों आपस में ऐसे लड़ते रहे और उससे नुकसान किसका हुआ? राजस्थान का हुआ। पेपर लीक हुए, इतने माफिया राज यहाँ पे, इतने खनन घोटाले यहाँ पे हुए, इतने पेपर आ, ये ये पहली बार सचिवालय के अंदर सोने की ईंटें मिल रही है।
हम्म, हम्म।
आज तक पूरे देश के अंदर ऐसा मामला कहीं भी नहीं हुआ, वो सिर्फ राजस्थान के अंदर हुआ।
जी।
और फिर उसके बाद में अशोक गहलोत जी चुनाव लड़ रहे हैं, सिर्फ की चेहरा कौन है उनका? अशोक गहलोत।
हम्म।
उस और ऐसा चेहरा जिस चेहरे को गांव ढाणी स्तर तक हर लोग जान चुके थे कि राजस्थान का बंटाधार किसी ने किया है, तो वो अशोक गहलोत ने किया है।
हम्म। हम्म।
तो अशोक गहलोत की छवि ठीक नहीं थी।
हम्म।
दूसरी तरफ ये ये बोल रहे थे कि हमारी गारंटी योजना है, हमारी चिरंजीवी योजना है, ऐसी योजना जिनका कोई जनाधार नहीं था।
हम्म, हम्म।
सिर्फ ये कागजों में जो इनकी योजनाएं चली है उसको जनता अच्छी तरह भांप चुकी थी और उसी को देख के जनता ने वोट दिया है।
हम्म। जी।
और इतनी करारी हार, इतनी बुरी हार कांग्रेस को देखनी पड़ी। और अब तो इनका चेहरा साफ हो चुका है, सचिन पायलट का भी चेहरा साफ हो चुका, जनता के सामने आ चुका है और अशोक गहलोत का भी चेहरा जनता के सामने आ चुका है कि जनता इनमें किसी को भी एक्सेप्ट नहीं करेगी।
जी, जी। जी, क्या आपको भी लगता है कि पायलट के साथ इन्होंने जो किया, क्योंकि देखिए पिछले अगर चुनाव की बात करते हैं तो सचिन पायलट ही वो एक ऐसे नेता थे जो 21 से 100 सीटों के सफर पर कांग्रेस को लेकर गए थे और फिर कहीं ना कहीं, अ, जो गुर्जर समाज को आश्वस्तता दी गई थी कि अगर वोट मिलेंगे तो पायलट को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, लेकिन उनके साथ जो दगा किया गया, धोखा किया गया, क्या ये वजह भी सबसे बड़ी प्रमुख थी जो लेके डूबी कांग्रेस को?
ये दगा हुआ या धोखा हुआ जो भी हुआ, वो किया किसने?
हम्म।
किया तो कांग्रेस नहीं, ना तो जनता ने नहीं किया, ना बीजेपी ने किया, किया तो कांग्रेस ने।
हम्म। हम्म।
जब वो आपस में अनुशासित नहीं है, आपस में ही वो एक साथ नहीं है, तो फिर उनके साथ ऐसा होना ही था।
हम्म। जी बिल्कुल। कहीं ना कहीं हम राजस्थान की राजनीति की बात करते हैं तो इस बार के जो मुकाबले लग रहे थे वो त्रिकोणीय ले-, लग रहे थे कि लग रहा था कि निर्दलीय भी बाजी मार जाएंगे। और अगर हम तीसरे मोर्चे की बात करते हैं तो सबसे ज्यादा Hanuman Beniwal काफी ज्यादा एक्टिव थे, लेकिन Hanuman Beniwal के साथ भी जो हुआ, हालांकि उन्होंने जीत दर्ज की खींवसर से और, अ, कहीं ना कहीं उनको ये लग रहा था कि मैं भी एक डिसीजन मेकिंग, अ, उस प्रणाली में बहुत, अ, बड़ी भूमिका निभाने वाला हूँ, लेकिन उनके साथ कुछ उल्टा ही हो गया। तो प्रचंड बहुमत से बीजेपी आ गई और अब बीजेपी अपनी क्षमता, अपनी ही, अ, डिसीजन मेकिंग करने के लिए खुद, अ, मतलब उनको है, ये हक है, उन्हें किसी से पूछने की जरूरत नहीं है।
जी।
तो आपको क्या लगता है कि बेनीवाल को भी अति आत्मविश्वास जो हो गया था वो कहीं ना कहीं यहाँ पर ठोकर दे गया?
देखो, राजनीति के अंदर और कॉन्फिडेंस होना बहुत गलत है।
हम्म।
और ऐसा ही उनके साथ हुआ बेनीवाल जी, मैंने अब तक के राजनीति के इतिहास में ऐसा नेता पहली बार देखा है जो अपने कार्यकर्ताओं को गाली बक रहा है, जो कार्यकर्ताओं को कंधों पे कंधों पे बिठा के घूम रहे हैं, उन कार्यकर्ताओं को गाली बक रहा है।
हम्म। जी।
और इस बार तो बेनीवाल जी खुद चुनाव हार रहे थे, क्योंकि इस बार जनता ने मन बना लिया था।
जी।
जिस प्रकार मोदी जी की रोड शो में, रैलियों में इतनी अपार जन समर्थन भारतीय जनता पार्टी को मिल रहा था, और जिस प्रकार मोदी जी और अमित शाह जी की जो कैंपेनिंग थी और भारतीय जनता पार्टी का जो संगठन संगठन का ढांचा था, हर बूथ स्तर पर इतने ये ये जीत पंद्रह दिन में नहीं मिली है।
हम्म। हम्म।
इस जीत के लिए हमारे संगठन के जो प्रदेश संगठन महामंत्री चंद्रशेखर जी है, वो पूरे पांच वर्ष से मेहनत कर रहे हैं, किस प्रकार नीचे बूथ तक जाकर बूथ अध्यक्ष तैयार करना, बूथ अध्यक्ष के बाद में बूथ समिति तैयार करना, और सब ये सब हो गया।
जी, जी। जी।
इसके बाद में पन्ना प्रमुख तैयार करना, और पन्ना प्रमुख के बाद में पन्ना एक पन्ना समिति जो यहाँ पे तैयार हुई, ये उसका परिणाम था।
हम्म। हम्म। जी।
और ये Hanuman Beniwal और ये अपने कोई से भी देखो चुनाव में सबको सबको हर पार्टी को ये अधिकार है कि वो वो चाहते हैं अच्छी सीटें आए, पर इस बार Hanuman Beniwal चुनाव हारते हारते बचे हैं।
हम्म।
और अब लोकसभा चुनाव आ रहा है, तो अब ज़्यादा दिन दूर नहीं है जिस दिन ये जो जो भी जो भी क्षेत्रीय पार्टियां हैं और जो भी क्षेत्रीय पार्टियां हैं जो राजस्थान को बांटने की कोशिश करती है, आरएलपी हो, एएसपी है, या यहाँ पे और भी कई कई पार्टी आई, ये जो भी बांटने का जो काम करती है ना, इन पार्टियों की राजनीति ज़्यादा दिनों की नहीं है, क्योंकि अब राजनीति राष्ट्रवाद की होगी, क्षेत्रवाद से ऊपर उठकर लोग राष्ट्रवाद को सपोर्ट कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी। जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं यही देखा गया कि एक जो राष्ट्रवाद, जो हिंदुत्व और सनातन की जो विचारधारा थी, वो जन जन में देखने को मिली इस बार। और इतनी बम्पर वोटिंग होने का एक कहीं ना कहीं बहुत बड़ा कारण ये भी रहा, महिलाएं अत्याचार से बड़ी दुखी हो गई थी, इसलिए महिला वोट प्रतिशत भी इस बार बहुत ज्यादा बढ़ा और बीजेपी के पक्ष में हुआ। स्पेशली विशेष समुदाय की महिलाओं ने भी बीजेपी को वोट किया।
जी।
कहीं ना कहीं तीन तलाक का जो हिस्टोरिकल डिसीजन था बीजेपी का, वो कहीं ना कहीं उसके लिए प्लस पॉइंट बन गया। यहाँ मैं ये भी जानना चाहूंगी कि अगर हम राजस्थान की बात करते हैं तो अब लोकसभा चुनाव भी आने वाले हैं, तो बीजेपी की जो रणनीतियां रहेगी, क्या वो उन्हीं को ध्यान में रखकर रहेगी?
जी। बिल्कुल, आप जिस प्रकार देखोगे जो भी चुनाव आता है, हर पार्टी अपना मैनिफेस्टो जनता के बीच में जारी करती है, और केवल बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जिसका मैनिफेस्टो 98% तक कंप्लीट हुआ है।
जी। हम्म। जी।
पिछली बार का यदि आप कांग्रेस का मैनिफेस्टो देखोगे, उनके मैनिफेस्टो की पहली लाइन थी कि 10 दिन में सरकार बनते ही 10 दिन में किसानों का कर्ज माफ।
हम्म।
आपने भी देखा होगा कितने किसान आत्महत्या राजस्थान के अंदर, कितने किसानों की आत्महत्या हुई, उन्नीस हजार किसानों की जमीन कुर्क हुई है।
हम्म। जी बिल्कुल। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी का लोकसभा चुनाव के अंदर मैनिफेस्टो था कि हम आएंगे, देश से धारा तीन सौ सत्तर हटाएंगे, धारा तीन सौ सत्तर हटी।
जी।
इससे पहले मैनिफेस्टो कि देश में ट्रिपल तलाक खत्म होना चाहिए, राम मंदिर बनना चाहिए, बनना चाहिए।
जी।
अब आप, आप खुद देख रहे हो किस प्रकार हम हमने जो कहा वो किया, बाकी जो कांग्रेस में जो कहा वो सिर्फ कहा ही कहा, उसके बारे में कह, कहते ही गई, किया किया कभी भी नहीं।
हम्म। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, वो कहावत आपने सुनी होगी, हाथी के दांत खाने के कुछ और और दिखाने के कुछ और होते हैं।
जी।
ऐसा ही कुछ कांग्रेस ने इस पूरे पांच साल में जनता के साथ सिर्फ उन्हें बेवकूफ बनाने का काम किया और कोई धरातल पर अगर आप निकलने ढूंढने के लिए निकलेंगे तो वहां पर आपको काम नहीं सिर्फ त्राहिमाम दिखाई देगा।
बिल्कुल।
अपराध के नाम पर राजस्थान रेगिस्तान बन चुका है, ये सभी को पता है। इसके अलावा कार्यकर्ताओं की अभी आपने बात की थी कि कार्यकर्ताओं की Hanuman Beniwal ने भी कई सारे सोशल मीडिया पर ऐसे वीडियोस वायरल हुए थे जहां पर देखा गया था कि वहां पर झड़प हो रही है, किसी को थप्पड़ मार दिया गया है। और कांग्रेस में भी कार्यकर्ताओं की क्या इज्जत है वो भी सभी को पता है। अपने सबसे बड़े कर्मठ और ईमानदार नेता के साथ जो उन्होंने किया वो भी जगत विदित है। तो क्या बीजेपी में जो ये संगठन में काम हुआ, कार्यकर्ताओं, देखो कार्यकर्ता एक ऐसा होता है जो आपके लिए जन जन तक जाकर वोट मांगता है, असल में आपकी योजनाओं को धरातल पर लाकर इन जनता को बताता है, समझाता है, आपके लिए वोट लाने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
जी।
अगर आप उसी की इज्जत नहीं करेंगे तो आपकी पार्टी की इज्जत कैसे करेगी जनता? तो बीजेपी की जो कार्यकर्ताओं की तरफ जो नीति है वो मैं आपसे जानना चाहूंगी।
देखो, कांग्रेस और बीजेपी में इतना अंतर है। मेरे कई मित्र हैं जो राजस्थान विश्वविद्यालय से निकले, कांग्रेस में काम कर रहे हैं। हम कभी मिलते थे तो बोलते कि यार पूरा काम डिजाइन बॉक्स कर रही है, हम जा हम यहाँ पे वैसे ही मतलब इलेक्शन चल रहा था पर उनके कार्यकर्ता बिल्कुल न्यूट्रल थे, उनको कोई मतलब नहीं क्या चल रहा है, कैसा क्या चल रहा है।
हम्म। हम्म। जी।
और एक तरफ दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी में हर बूथ के कार्यकर्ता को काम दिया गया, हर हमारा बूथ अध्यक्ष उसके पास टाइम नहीं था, हम कहीं फोन करते भैया तो उसके पास ऑलरेडी इतना काम था, उसके पास घर जाने का टाइम नहीं था।
जी बिल्कुल। हम्म हम्म।
ये ये भारतीय जनता पार्टी में हर कार्यकर्ता को काम और हर काम के लिए कार्यकर्ता, ये जो एक भारतीय जनता पार्टी में एक परिपाटी, एक परंपरा है कि हर काम के लिए कार्यकर्ता और हर कार्यकर्ता को काम।
जी।
और हमारे संगठन महामंत्री जी ने जिस कौन कार्यकर्ता किस कार्य के लिए है और कौन सा काम किस कार्यकर्ता के लिए, उस प्रकार काम का डिवाइड करके हजारों लाखों कार्यकर्ता पार्टी के लिए इस बार लग रहे थे।
हम्म। जी।
और पूरे तीन महीने तक वो बिल्कुल अपना घर भी भूल चुके थे, इस प्रकार वो तैयारी कर रहे थे।
हम्म। जी।
और उसके अंदर उनके अंदर एक ही जज्बा था कि किस प्रकार इस पेपर लीक वाली सरकार को, कुशासन वाली सरकार को, किसान विरोधी सरकार को, अपराध और महिलाओं के अंदर आप देख रहे हो कि जिस प्रकार महिला कार्यकर्ताओं के अंदर हम जो अंदर जो जोश देखते थे, हमारे महिला कार्यकर्ता बोलते थे कि जिस दिन जैसे अखबार पढ़ो, आज वहां पे ये घटना हो गई, आज वो घटना हो गई, महिलाएं कहीं सुरक्षित नहीं है आए दिन।
हम्म हम्म। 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 जी।
और इस सरकार में तो ये पहली सरकार है जिसके अंदर जो जो यहाँ पे क्या कहते हैं पुलिस वाले तक, जो पुलिस वाले के एसपी एसपी स्तर के लोग रेप में क्या कहते हैं महिलाओं के साथ जो अत्याचार किया, ये बिल्कुल ये बहुत बुरी स्थिति कर रखी थी।
हम्म। जी।
इसलिए कार्यकर्ता बिल्कुल हमारे पूरे एक्टिव थे। और कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की देखते हैं तो वहां पे वो आपस में एक ऐसी ग्रुपिंग के अंदर फंस चुके थे कि ये ये उसके हैं, ये उसके हैं, और हमारे पूरे बीजेपी के झंडे के नीचे पूरे कार्यकर्ता एक थे।
हम्म। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, कांग्रेस की जो कार्यकर्ताओं की प्रणाली थी वो वास्तव में ध्वस्त दिखाई दी। हमने खुद ग्राउंड रिपोर्ट की थी, तब जाकर हमने बूथ के हाल देखे थे। जब आप जो कह रहे हैं वो हालात हमने भी देखे हैं, दिखाए भी हैं हमारी जनता को।
जी।
ये बिल्कुल सच है कि अगर आपने अपने कार्यकर्ताओं को वो सम्मान नहीं दिया जिसके वो हकदार हैं, जिसके लिए वो पार्टी के लिए एडी से चोटी तक का जोर लगा देते हैं, आपकी योजनाओं को जन जन तक पहुंचाते हैं, जिताने के लिए कमर कस लेते हैं, दिनों दिनों तक घर नहीं जाते हैं, ऐसे कार्यकर्ताओं का अगर आप सम्मान नहीं करते तो जनता आपको आसमान से फर्श पर गिराने में ज्यादा देर नहीं लगाती है। कांग्रेस इसका खुद एग्जाम्पल है। अब ये जो सबसे बड़ा सवाल है, सीएम कौन बनेगा, आला कमान, देखिए सीएम जो भी बने, आला कमान का जो डिसीजन है यहाँ पर बगावत नहीं होगी, क्योंकि बीजेपी की जो सबसे बड़ी जो पावर है वो ये है कि यहाँ डिसिप्लिन होता है। अगर आला कमान ने जो कह दिया वो सर्वमान्य होता है। यहाँ पर ऐसा नहीं होगा कि उन्होंने वहां से मुख्यमंत्री का नाम आया और यहाँ बगावतें शुरू हो गई, गुटबाजी शुरू हो गई। यहाँ उम्मीद यही की जा रही है कि जल्द से जल्द सीएम का नाम घोषित हो और राजस्थान को एक अपना जो लीडर है वो मिल सके और आगे लोकसभा चुनाव के लिए भी जो बीजेपी की रणनीतियां हैं वो भी स्पष्ट है, साफ है। राष्ट्रवादी नीतियों पर काम किया जाएगा, जनता के लिए काम किया जाएगा। धन्यवाद सर हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत।
बहुत बहुत धन्यवाद चेतना जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
कैमरामैन करण के साथ चेतना शर्मा, राजस्थान संवाद। नमस्कार।
Namaste. Are you looking for a professional Indian spokesperson for your business promotion? Look no further. I am Varun, an actor, spokesperson with 20 plus years of experience. Whether you are launching a new product, promoting a service, or simply aiming to connect with your audience, I am here to do that for you in the most impactful manner that connects with your target audience. I do scripting, editing, motion graphics, lighting, animation, and audio, all these in-house, ensuring quality and fast delivery. I offer logo insertion, image insertion, video insertion, bottom scroll insertion, and movable background too with just a little extra charge. Now what are you waiting for? Let's join hands to create a promotional masterpiece that reflects your brand identity. Check out my profile now and message me for any kind of queries.